हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही channel Be English Tanker में। गाइस आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए फोर्थ टेंस है प्रेजेंट का, present perfect continuous. हमने तीन सेंटेंस कर लिए थे, present indefinite, continuous, present perfect, और ये प्रेजेंट का लास्ट है present perfect continuous. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें क्या होती है पहचान, वाक्य के अंत में जब रहा है, रही है, रहे हो दिया हो तो कौन सा होता है? Present perfect continuous. लेकिन बच्चे कहेंगे कि मैम यही पहचान तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में भी होती है, होती है ना, तो कंफ्यूज नहीं होना है। उसमें क्या होता है, सिर्फ रहा है, रहे होते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, समय के साथ से का प्रयोग किया जाता है। समय के साथ से का प्रयोग किया जाता है। जैसे वह सुबह से सो रहा है, सुबह से सो रहा है ना, अगर हम सुबह से हटा दें यहां से तो वह सो रहा है, तो कौन सा बना? Present continuous. लेकिन अगर हम सुबह से लगाएंगे, सुबह क्या है, समय दिया गया है और साथ में से का यूज किया गया है, तो यहां से पता चलता है कि जो हमारा सेंटेंस है वो किस में बनाया गया है, present perfect continuous में। मीन्स जो सोने का काम है वो पास्ट में किया गया था और अभी तक चल रहा है। ठीक है, जो सोने का काम है वो परफेक्ट है लेकिन वो अभी तक भी कंटिन्यू है। क्लियर है, यहां से समझ आया? इसी से हम समझ सकते हैं प्रेजेंट है, समय प्रेजेंट का है, काम परफेक्ट में हुआ था, मीन्स पहले हो चुका था, ठीक है, और अभी तक चल रहा है। इससे समझिए present perfect continuous. क्लियर है, यहां से समझ आया, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। अब इसमें क्या है, आई वी यू दे के साथ हम have been का यूज करते हैं, ये आपको याद रखना है। He she it name singular, ठीक है, उसके साथ सिंगुलर क्या होता है, एक वचन, उसके साथ हम क्या यूज करेंगे, हैज बीन। अभी हम इससे समझते हैं, एक सेंटेंस में बनाऊंगी इससे और एक सेंटेंस में बनाऊंगी इससे। बाकी जो सेंटेंस जो भी सब्जेक्ट है उससे आप खुद बनाकर देखेंगे और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, जैसे मैंने बनाया वह सुबह से सो रहा है, तो आप अपने लिए बना सकते हो, मैं सुबह से सो रहा हूं, वो सुबह से सो रहा है, किसी का नाम ले सकते हो, अमन सुबह से सो रहा है। इस तरह से आप खुद से बना के देखिए ताकि आप प्रैक्टिस कर पाए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वह सुबह से सो रहा है, कैसे बनाएंगे? सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट। इसमें क्या लगता है, इसमें आपको ये याद रखना है, हैज बीन, have been, ठीक है, उसके साथ V one I N G object, इसमें सिंस फोर का यूज किया जाता है, प्लस टाइम। ठीक है, अब इसके अकॉर्डिंग हम बनाएंगे। उसमें जो present continuous में हम सिर्फ इज एम आर लगाते थे, वी वन I N G, लेकिन इसमें आपको याद रखना है हमने हैज बीन और have been का यूज करना है और उसके साथ वी वन I N G का यूज करना है, और सिंस फोर दिए होते हैं, ठीक है, टाइम के दर्शाने के लिए कि कब से, पहले सेंटेंस बनाते हैं तब आपको समझ में आएगा। वह सुबह से सो रहा है, ही, ठीक है, ही के साथ हम क्या लगाएंगे, ये देखिए ही के साथ हैज बीन आएगा। ही हैज बीन, अब सोने की क्या होती है, सो रहा है, स्लीप, उसके साथ I N G, sleeping, he has been sleeping. Object हमारे पास यहाँ पर नहीं है तो हम नहीं लगाएंगे। अगर मैंने यहाँ पर लिखा होता कि वो सुबह से वहां सो रहा है, he has been sleeping there, तो वो हमारा ऑब्जेक्ट होता। अब ऑब्जेक्ट यहाँ पे नहीं है, हम सिंपल बोलना चाहते हैं कि वो सुबह से सो रहा है। He has been sleeping since morning, सुबह से। आया समझ में? He has been sleeping since morning, वह सुबह से सो रहा है। नेक्स्ट है, वो सुबह से नहीं सो रहा है। He subject plus has not been, इसका ध्यान रखना है, हैज और बीन के बीच में नॉट आएगा, हैव नॉट बीन, बाकी सारा वैसा का वैसा ही है, V one I N G, object, since four plus time duration, ठीक है। अब ये देखिए, ही, ही के साथ हम क्या लगाएंगे, हैज, उसके बीच में नॉट आएगा, has not been, first form I N G, sleeping since morning, ठीक है। He has not been sleeping since morning. Clear है, समझ आ रहा है गाइस? सबको पता है कि लाइक मैंने जो कोर्स बनाया है वो भी मैंने बहुत मेहनत की है उस कोर्स को बनाने के लिए। एक एक सेंटेंस मैंने बहुत अच्छे से उसको मेंटेन किया है। आपको कोर्स में एक वीडियो दी जाएगी, उसकी पीडीएफ भी मिलेगी, आपको लिखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको पूरी पीडीएफ अफर्मेटिव सेंटेंस की, नेगेटिव, इंटेरोगेटिव और नेगेटिव इंटेरोगेटिव सबकी पीडीएफ मैंने वहां पर दे रखी है, ठीक है। और उसमें वर्ब की फॉर्म्स हैं 500 और कम से कम 300 डेली वर्ड मीनिंग है, डेली सेंटेंस है 100। मैंने बहुत कंटेंट प्रोवाइड किया है, वो भी सिर्फ और सिर्फ 199 में। मुझे नहीं लगता है कि ये बहुत ज़्यादा प्राइस है, कोई भी इसको ले सकता है। अगर आप उसको लेते हो तो आपके जो tenses हैं वो बहुत मजबूत हो जाएंगे। और कोई भी डाउट हो आप मुझे लाइव सेशन में पूछ सकते हैं, वहाँ मैं लाइव भी आऊँगी। अभी बच्चे आ रहे हैं, बहुत बच्चे आ रहे हैं, ठीक है, बाय कर रहे हैं, तो हम, मैं देखती हूँ कि कब मैं लाइव लूँगी। वहाँ पर थोड़े और बच्चे हो जाए तो हम लाइव स्टार्ट करेंगे, वहाँ पर हम अपने डाउट क्लियर करेंगे। जितने भी डाउट हैं वो हम लाइव क्लास में देखेंगे। किसी बच्चे को नहीं समझ आ रहा, क्यों नहीं आ रहा है, क्या प्रॉब्लम आ रही है सीखने में, तो हम वहाँ पर बात करेंगे। अगर आप ले सकते हैं तो मैं कहूँगी कि आप उस कोर्स को ज़रूर लीजिए, क्योंकि उसमें पीडीएफ भी अच्छे से डिज़ाइन की हुई है।
वीडियो में सबसे पहले मैंने उसे समझाया है और उसके बाद आप पीडीएफ को देखिए अच्छे से, फिर उसकी प्रैक्टिस कीजिए, उसकी प्रैक्टिस शीट भी है वहाँ पर, आंसर शीट भी है, ठीक है। और मुझे नहीं लगता कि इतना महंगा है, क्योंकि अगर आप मार्केट में ही ये वाला कोर्स, अगर सिर्फ ये कोर्स आप tenses का सीखने जाते हैं तो वहाँ पर हज़ारों रुपए आपको देने पड़ते हैं, हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार देने पड़ते हैं मार्केट में। लेकिन मैं ये कोर्स आपको सिर्फ वन और वन नाइन्टी नाइन में दे रही हूँ, ठीक है। तो जो लोग ले सकते हैं वो इसको ज़रूर लीजिए, क्योंकि बहुत हेल्प हो जाएगी आपके tenses में। और कोई भी डाउट हो आप मुझे वहाँ पर चैट बॉक्स में पूछ भी सकते हैं, ठीक है। आगे के देखते हैं, क्या वो सुबह से सो रहा है। अब कौन, कौन सा है ये? इंटेरोगेटिव। कैसे बनाएंगे? सबसे पहले जो है हम लिखेंगे हैज और have been बाहर आ जाएंगे। क्या से शुरू हो रहा है तो हैज बीन से ही बनाएंगे। Has been, have been plus subject V one I N G object since for और टाइम, ठीक है। अब इसमें क्या करना है हमें, हैज बीन have been तो है, लेकिन इसके बीच में हमें पहले सब्जेक्ट लाना होगा। क्या वो सुबह से सो रहा है? हैज, वो है, ही है, है ना। Has he been sleeping since morning. ये देखिए, सबसे पहले हमने हैज लगाया, उसके बीच में हमने क्या दिया, सब्जेक्ट दिया, फिर हमने क्या लगाया, been. Has he been, verb की first form I N G, sleeping since morning. क्या वो सुबह से सो रहा है? क्लियर है? क्या वो सुबह से नहीं सो रहा है? कैसे बनाएंगे? यही सेम, पहले हम हैज have लिख देते हैं, ठीक है। उसमें मैंने ना सब्जेक्ट बाद में लिखना था, मुझे पहले लिखना था, मैंने बाद में लिख दिया, लेकिन मैंने आपको वहां पर समझा दिया है। अब इसमें क्या है, सब्जेक्ट, अब इसमें not plus been, V one I N G, object since for plus time. अब कैसे बनाएंगे, क्या वो सुबह से नहीं सो रहा है? अब वो है तो हम ही लगाएंगे, हैज ही, हैज चूज किया क्योंकि सब्जेक्ट हमारा ही था, हैज उसके बाद subject, not been, first form I N G, sleeping since morning.
ये बहुत इजी है। कुछ बच्चों को लगता है मुश्किल, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है। जब आप इसको अच्छे से समझेंगे ना स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग तो आपको बिल्कुल इजी लगेगा। अब इसी तरह से आप सेंटेंस को जब बना के देखेंगे ना खुद से, वही मैं बार बार आपको बोलती हूँ कि अगर आप प्रैक्टिस करते जाएंगे तो कुछ भी मुश्किल नहीं है। मैंने अगर सब्जेक्ट वह लिया है तो आप तुम, वह या कोई भी नेम लेकर देख सकते हो, ताकि आपको खुद से बनाना आए। अब ये देखिए, वह सुबह से क्यों सो रहा है। अब सब्जेक्ट के बाद क्यों आ रहा है, तो यहां से हमें पता चल रहा है कि ये डब्ल्यू एच फैमिली वाला है। डब्ल्यू एच फैमिली, उसके बाद क्या लगेगा, has have plus subject plus been V one I N G object since for plus time. ये इसलिए ज़्यादा लगता है कि इसमें सिंस फॉर और टाइम बताना होता है, है ना। लेकिन अगर हम इसको अच्छे से देखेंगे तो हम इजीली इसको बना भी सकते हैं। वह सुबह से क्यों सो रहा है, अब सबसे पहले हम क्यों की लगाएंगे, डब्ल्यू एच फैमिली तो वही है ना, क्यों, वाई, वाई हैज, इसमें से हमने हैज को चूज किया, उसके बाद subject, why has he been sleeping since morning. अब सिंस फोर कहाँ लगने हैं वो लास्ट में मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। अभी आप इसको समझिए अच्छे से। Why has he been since morning, sleeping since morning. Clear है? कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, ठीक है। अब बनाते हैं हम इससे। अब हम इसमें से किसी एक को चूज करेंगे। मैं वी को चूज कर रही हूँ, लेकिन आप घर पर आई वी यू दे से भी सेंटेंस को बनाकर देखिए, ही she it और किसी नेम से भी बना के देखिए। यही प्रैक्टिस है आपकी, ठीक है ना। चलिए, हम दो घंटे से पढ़ रहे हैं, कैसे बनाएंगे? Subject has been, have been, V one, I N G, object, since for plus time, है ना। अब हम हैं तो वी, वी के साथ हम क्या यूज करेंगे? Have been. We have been, पढ़ने की क्या होती है? Study, studying, we have been studying, V one I N G, we have been studying for two hours.
ठीक है, यहाँ हमने फोर का यूज किया क्योंकि two hours, three hours, four hours के लिए हम फोर का यूज करेंगे। वो मैं पीछे आपको बताऊंगी, मैंने टेबल दिया है, वो आप अच्छे से देख सकते हैं तो आप समझ जाएंगे। हम दो घंटे से पढ़ रहे हैं, we have been studying for two hours. अगर हम बोलना चाहते हैं मीन्स दो घंटे पहले काम शुरू हुआ था और अभी तक चल, चल रहा है, इस तरह से समझना है सेंटेंस को, ठीक है ना, कि दो घंटे पहले उन्होंने पढ़ना शुरू किया था और अभी तक वो पढ़ रहे हैं। आगे देखते हैं, हम दो घंटे से नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है, subject has not been, have not been, V one, I N G, object, since four plus time. ठीक है, ये मैं बार बार इसलिए लिखती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके कि मैंने सेंटेंस को कैसे बनाया है। ठीक है, तो आप भी घर पर बना के देखिए, कोई भी आलस नहीं करना है, लेजीनेस नहीं दिखानी है। जैसे मैंने सेंटेंस बनाए हैं इसी तरह से आप भी सब्जेक्ट को चेंज कर दीजिए और अपने सेंटेंस को बनाकर देखिए इसके अकॉर्डिंग। जो लोग प्रैक्टिस सच में सीखना चाहते हैं वो ज़रूर करेंगे। हम दो घंटे से नहीं पढ़ रहे हैं, we have, we के साथ हम क्या लगाते हैं, हैव not been, क्योंकि नहीं वाला है। We have not been studying, first form I N G है ना, ऑब्जेक्ट हम we have not been studying for two hours, इसमें भी ऑब्जेक्ट नहीं है तो हम नहीं लगाएंगे। ठीक है, we have not been studying for two hours, कि हम दो घंटे से नहीं पढ़ रहे हैं। आगे देखिए, क्या हम दो घंटे से पढ़ रहे हैं? अब क्या से शुरू हो रहा है तो हम किससे करेंगे, हैज बीन, have been से। अगर क्या बीच में आ जाता सब्जेक्ट के बाद तो हम करेंगे डब्ल्यू एच फैमिली से। ये वाला जो है वो डब्ल्यू एच फैमिली से स्टार्ट करेंगे और ये वाला हम करेंगे सीधा उससे हैज बीन, have been से। अब यहाँ पर has have plus subject plus been V one I N G object since four और टाइम क्वेश्चन मार्क। क्या हम दो घंटे से पढ़ रहे हैं? हैव, हैव वी बीन, अब देखिए हैव लगा, उसके बाद हमने क्या लगाया, सब्जेक्ट। इन चीजों का ध्यान रखना है, इसके अकॉर्डिंग सेंट को, सेंटेंस को बनाना है। और अगर जितनी प्रैक्टिस करोगे तो आपका जो, अम, कॉन्फिडेंस है वो डे बाय डे बढ़ता ही चला जाएगा सेंटेंस को बनाने में। एक बार अगर आपने समझ लिया ना, जैसे मैथ्स होता है, मैथ्स के फॉर्मूलाज आप समझ जाते हो तो आपको मजा आता है मैथ करने में। इसी तरह से इसका भी फॉर्मूला होता है, अगर आप इसको समझ जाओगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा translation करने में और इंग्लिश को बोलने में भी। Have we been studying for two hours?
Have we been studying for two hours, क्या हम दो घंटे से पढ़ रहे हैं? ठीक है, हम दो घं-, हम दो घंटे से क्या पढ़ रहे हैं, हम दो घंटे से क्या पढ़ रहे हैं। अब ये क्वेश्चन पूछा गया है ना उसने, लाइक जैसे क्या हम दो घंटे, हाँ है ना, तो इसका आंसर जो है वो येस या नो में देना होता है कि हाँ हम पढ़ रहे हैं, येस वी हैव बीन, ठीक है। अगर नहीं, अगर हमने क्या बीच में हो सब्जेक्ट के बाद, तो इसका जो आंसर है वो आपको डिटेल में देना पड़ेगा। एक तो ये पहचान होती है, दूसरी होती है जब सब्जेक्ट के बाद क्या आए तो हम डब्ल्यू एच फैमिली का यूज करेंगे। W H family plus has have plus subject been V one I N G object since for plus time. ठीक है, अब ये देखिए हम दो घंटे से क्या पढ़ रहे हैं। व्हाट हैव, हैव चूज किया, सब्जेक्ट हमारा वी है इसलिए have we, what have we been studying for two hours. ठीक है, ये जो सेंटेंस है ये प्रैक्टिस माँगता है। आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका जो लिखने का जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता चला जाएगा। ठीक है ना, और याद भी रहेगा आपको कि कब हमने हैज हैव लगाना। अब हैज बीन हम यहाँ पर इकट्ठा नहीं लगा सकते, देखा है आपने, अब मैंने यहाँ पर एक साथ नहीं लगाया, बीच में सब्जेक्ट आया है। तो यही चीजें आपको भी याद रखनी है। ठीक है ना। What have we been studying for two hours, कि हम दो घंटे से क्या पढ़ रहे हैं। अगर यहाँ नहीं आ जाता, क्या हम दो घंटे से नहीं पढ़ रहे हैं, तो क्या करना है आपको, सब्जेक्ट के बाद यहाँ पर नॉट का यूज करना है। ठीक है, अगर यहाँ पर नहीं हो तो क्या हम दो घंटे से नहीं पढ़ रहे हैं, have we not been studying for two hours. मैं यहाँ लिख देती हूँ, have we not been studying for two hours. ये किसके लिए है, अगर नहीं वाला हो, इंटेरोगेटिव भी हो और नेगेटिव भी हो, दोनों के लिए। तो हमने क्या करना है, सब्जेक्ट के बाद नॉट का यूज करना है। मैं यहाँ हिंदी भी लिख देती हूँ, क्या हम दो घंटे से नहीं पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो इसको कैसे बनाना है, सिर्फ सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाना है, दैट्स इट। अब रही बात कि सिंस फॉर कहाँ लगेगा। सिंस लगता है name of the year, name of the months, नाम होने चाहिए, ठीक है, ईयर के, जैसे 2007, 2008, मंथ के name October, November, name of the day Sunday, Monday, exact time जैसे two o'clock, four o'clock, morning, evening, night, last month, last year, season, autumn, winter, summer, चार सीजन होते हैं, फेस्टिवल, दिवाली, होली, ओनम, पोंगल, ईद, और इवेंट जैसे मैरिज या किसी की डेथ हो, stage of the life, childhood, adulthood, इनके साथ हम सिंस का यूज़ करेंगे। और फोर करेंगे नंबरिंग के साथ। जैसे यहाँ पर तो नेम थे ईयर के, यहाँ पर one year, two year, six year, one month, five month, six month, five month, देखिए सबके साथ नंबरिंग दी गई है। इसके साथ हम क्या करेंगे, फोर का यूज करेंगे। क्लियर है? अब आपका जो होमवर्क है वो क्या होगा, बस आपको करना क्या है, जैसे मैंने यहाँ पर हम लिखा है, तुम आप वहां पर तुम लिख दीजिए, आप वहां पर वे लोग लिख दीजिए, ज़्यादा लोगों के लिए बना सकते हो। और इसी तरह से इस शीट में अगर मैंने वह लिखा है, ठीक है, अगर मैंने वह लिखा है तो आप क्या लिख सकते हो, किसी का नेम लिख सकते हो, ठीक है, कोई चीज़ लिख सकते हो कि ये जो चीज़ है वो आ, काफ़ी समय से काम नहीं कर रही है, it has not been working for a long, ठीक है, इस तरह से। तो ये होमवर्क आप करके देखिए, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, और ये ये वर्कशीट जो है वो आपको मेरे ऐप पर इसका जो पीडीएफ है वो वहाँ पर मिल जाएगा। God bless you.